Hi guys, welcome back to our channel. दोस्तों, आज हम the midnight studio के एपिसोड 4 देखने वाले हैं। ड्रामा के शुरुआत में हीरो अपनी वॉइस ओवर में कहता है, मौत दिल का दर्द छोड़ जाती है जिसे कोई ठीक नहीं कर सकता। कोई भी अपनों को खो देने पर ये एक्सेप्ट ही नहीं कर पाता है कि वो इस दुनिया में नहीं रहे। कुछ लोगों को इस बात को लेकर बुरे सपने आते हैं। कुछ लोगों को इतना डर लगने लगता है कि वो धार्मिक दुनिया में खो जाते हैं। ऐसे हीरो को भी कई बार भ्रम हुआ है। भीड़ में उसे उसके अंकल दिखाई देते हैं। जब वो उनके पास जाके देखता है तो कोई और रहते हैं। वो एक्सेप्ट करने को तैयार ही नहीं कि वो अंकल से बहुत दूर आ चुका है। हीरो ग्रैंड माँ को विजिटर के रूप में आते हुए देखता है। वह उन्हें देख के चौंक जाता है। ग्रैंड माँ उसे पूछती है कि तुम ये स्टूडियो मरे लोगों के लिए चलाते हो। वो उनसे कहता है कि आपके पास 3 दिन है, आपकी इच्छा को बताइए, मैं उसे पूरा करूंगा। उसके बाद मैं आपकी एक फोटो लूंगा, फिर आपको हमेशा के लिए यहाँ से जाना होगा। ग्रैंडमा कहती है कि तुमने जो मेरा फोटो लिया था उस फोटो को मेरे फ्यूनरल पर यूज किया जाए। मुझे किसी चीज की इच्छा नहीं है, बस एक टेंशन है। हीरो रोड के बीचों बीच बैठी रहती है। हीरो उसे साइड पर लेकर आता है। वो उसे रोते हुए पूछती है कि तुमने मेरे ग्रैंडमा को देखा? अगले सीन में दोनों हॉस्पिटल में जाते हैं। वहाँ पर ग्रैंडमा की डेड बॉडी रहती है। हीरोइन ग्रैंडमा का हाथ पकड़ के बहुत रोने लगती है। रोते हुए कहती है, आप मुझसे मजाक मत कीजिए, आप यहाँ पे क्यों लेटी हुई है? उसे ऐसा देख हीरो को बहुत ही बुरा फील होता है। स्टूडियो में मैनेजर बॉडीगार्ड से कहता है कि विजिटर की फैमिली मेंबर के साथ केजू को हॉस्पिटल जाने की क्या जरूरत थी, वह इस विजिटर को पर्सनल क्यों ले रहा है। तभी वहाँ ग्रैंडमा आती है। उसे देख के मैनेजर चौंक जाता है क्योंकि उसे मालूम नहीं था कि विजिटर ग्रैंड मॉम है। वो उन दोनों को देख के कहती है कि तुम दोनों इस स्टूडियो के लिए काम करते हो, तुम दोनों तो बहुत ही यंग हो, इतनी कम उम्र में तुम दोनों कैसे मर गए? ये जगह दिखने में बहुत ही बड़ी है लेकिन बैठने के लिए एक चेयर भी नहीं है। वो बॉडीगार्ड से कहती है कि मेरे लिए एक चेयर लेकर आओ। मैनेजर ग्रैंडमा से कहता है कि उसे आप गुस्से से मत बात कीजिए, उसे बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है। बॉडीगार्ड एक चेयर लेकर आता है। ग्रैंडमा उस पर बैठ जाती है। ग्रैंडमा अपने लिए एक चाय मांगती है। बॉडीगार्ड उनकी तरफ आता है। उसे ग्रैंडमा के पास आते देख मैनेजर डर जाता है और उसे रोकने लगता है कहीं वो ग्रैंडमा को मार ना दे। लेकिन वो तो ग्रैंडमा को और क्या चाहिए पूछने के लिए आता है। फिर उनसे क्या चाहिए पूछ के वहाँ से चला जाता है। हीरो हीरोइन का वेट करता है। तभी वहाँ पे पुलिस आके ग्रैंडमा के सामान को देती है। वहाँ पर हीरोइन आ जाती है और हीरो से thanks कहती है और कहती है तुम जा सकते हो। और वो धीरे से उसे कहती है कि अगर तुम ग्रैंडमा को देखेगो तो मुझे इन्फॉर्म करना। फ्लैशबैक में दिखाते हैं ग्रैंडमा ने उसे मना किया था कि यहाँ पर आई है बोल के हानबम को नहीं बताना है। पुलिस हीरोइन को ग्रैंडमा का सामान देते हैं। उसमें एक पर्स रहता है और गिफ्ट बॉक्स रहता है। बहुत सारे राइस केक भरे रहते हैं। उसे पता चलता है कि ग्रैंडमा को हार्ट अटैक आया था। पुलिस कहते हैं कि पता नहीं वो इन सामानों के साथ वहाँ पर क्या कर रही थी। सामान को देख हीरोइन सोचती है कि ये सब लेके ग्रैंडमा कहाँ जा रही थी। अगले सुबह ग्रैंडमा हीरो को उठाती है और कहती तुम आराम से कैसे सो सकते हो, तुम्हें मालूम है ना मेरे पास सिर्फ 3 दिन है और मेरे बहुत सारे काम बाकी हैं। वो कहता है जो भी काम है वो सब शाम को ही होता है, अब जाइए और आराम कीजिए। ग्रैंडमा उसे मार के उठाती है और कहती है कि मैंने सुना है कि तुम हानबम को इम्प्रेस करना चाहते हो, अगर ऐसा है तो मैं तुम्हारी हेल्प करूंगी, तुम मेरी हेल्प करो। हीरोइन फ्यूनरल रूम में रहती है।
वहाँ के स्टाफ उसे पूछती है कि आपकी ग्रैंड माँ के लिए कौन सा बॉक्स चाहिए, वो कितने लोगों को बुलाने वाली है और कौन से कपड़े सेलेक्ट करने वाली है और उनके फ्यूनरल के लिए कौन सी फोटो लगाएगी। उसे इस सब के बारे में कुछ समझ नहीं आता। तभी वहाँ हीरो आता है। वह स्टाफ से कहता है कि मैं फ्यूनरल के लिए फोटो लेकर आया हूँ। हीरोइन फोटो को ओपन करके देखती है, फिर उसे पूछती है कि स्टूडियो में कौन से डेड पर्सन वापस आ सकते हैं। वो बताता है कि डेड पर्सन नेदर वर्ल्ड जाने से पहले एक बार मुड़ के देखते हैं, उन्हें अपनी लाइफ की तरफ पीछे मुड़ के देखना पड़ता है। अगर उनकी कोई इच्छा बाकी है तो वो एक लंबे सफर के बाद स्टूडियो में पहुंचते हैं। लगता है कि ग्रैंडमा की कोई इच्छा नहीं थी, इसलिए वो अब तक नहीं आई। वह हीरोइन को एक बुक देता है और कहता है कि इसमें बहुत सारे बॉक्स के डिजाइन और कपड़े हैं, तुम्हें जो चाहिए उसे सेलेक्ट कर लो। वो उसे देख के पूछती है कि तुम्हें ये सब कैसे पता। वो कहता है कि ये काम सब मैं करता रहता हूँ। वो उसे thanks कहती है। वो कहता है अगर तुम मुझे thanks कहना चाहती हो तो मेरे ऑफर के बारे में एक बार सोच लो। हीरो फ्यूनरल की सारी तैयारी करता है। हीरोइन उदास बैठी रहती है। उसे उदास देख के मैनेजर भी बहुत उदास हो जाता है। जब वो खाना सर्व करती है, मैनेजर सोचता है कि क्यों ना इसकी थोड़ी हेल्प कर दूं। वहाँ पे एक लेडी के शरीर में चले जाता है। वो लेडी हीरोइन के पास आती है और कहती है तुम थोड़ा आराम कर लो। हीरोइन उनसे पूछती है कि आप मेरी ग्रैंड मॉम को जानती थी? वो कहती है हाँ, मैं उनसे मिली थी। वो लेडी हीरोइन की मदद करती है। हीरोइन ग्रैंड मॉम के फोन को ओपन करने की कोशिश करती है। बहुत सारे पासवर्ड डालने के बाद भी फोन ओपन नहीं होता। वहाँ कुछ लोग हीरोइन से मिलने आते हैं। कुछ देर बाद ग्रैंड मॉम का फोन और हैंडबैग हवा में उड़ने लगता है। ग्रैंड मॉम का फोन और पर्स लेके बॉडीगार्ड उनके पास पहुंचता है। उनके पर्स में एक छोटा सा नोट था जिसमें बहुत सारे हिसाब लिख के रखी थी। ग्रैंड माँ बहुत सारे वेडिंग, बर्थडे पार्टी सब अटेंड किए हैं और बहुत सारे गिफ्ट भी दिए हैं। वो जानना चाहती थी कि उनकी फ्यूनरल में कितना पैसा आया है। वो देखती है कि बहुत कम लोगों ने ही पैसे दिए हैं। हीरो ग्रैंडमा के लिए खाना लेकर आता है। वो कहती है काश मैं मरने से पहले ये सब खा के मरती, अब तो मैं खा भी नहीं सकती। वो कुछ रिचुअल करता है जिससे ग्रैंडमा उस खाना को खा सके। ग्रैंडमा बॉटल को पकड़ती है लेकिन वो पकड़ नहीं पाती। मैनेजर उस बॉटल को पकड़कर कहता है कि ऐसे पकड़ते हैं, आप अभी अभी ghost बनी हैं, आपको ट्रेनिंग की जरूरत है। वो हीरोइन के बारे में बात करने लगता है। बॉडीगार्ड अपने पावर से उसके मुंह में फुट डाल देता है ताकि वो इस बारे में उनसे बात ही ना कर सके। ग्रैंडमा की दुकान को बंद करने के लिए बॉडीगार्ड जाता है। वो सारे सामान को इकट्ठा करता है। सब लोग चेयर को उड़ता हुआ देख बहुत डर जाते हैं। उन सबको लगता है कि ग्रैंडमा का ghost यहाँ पर आया हुआ है। हीरोइन की नजर एक पोस्टर पर जाती है। Poster cherry blossom patient concept का था। इस कॉन्सेप्ट को देखने के लिए ग्रैंडमा ने हीरोइन से एक बार बात भी की थी। तभी सुमी आके हीरोइन से बातें करती है। हीरोइन उसे कहती है कि तुम्हें मालूम है मरने के बाद इंसान की सोल वापस फिर से आ सकती है अपने खास किसी पर्सन से मिलने के लिए। अगर उनकी इच्छा अधूरी है तो उन्हें पूरा करने के लिए वो यहाँ पर आते हैं। मुझे लगता है कि ग्रैंडमा के दिल में कोई भी इच्छा नहीं थी, वो मुझसे मिलना नहीं चाहती, इसलिए वापस वो यहाँ नहीं आई। सुमी को लगता है कि ये सब बातें वो emotional होकर कह रही है। हीरोइन जब फ्यूनरल रूम में पहुंचती है, वहाँ पे ग्रैंडमा का पर्स और फोन गायब रहता है। वो सीसीटीवी कैमरा चेक करके देखती है। कैमरा में वो सीन दिख जाता है जिसमें पर्स और फोन हवा में उड़ता है। ये देख के वो दोनों हैरान होते हैं। हीरोइन कहती मुझे मालूम है वो दोनों किसने लेके गया होगा। ग्रैंडमॉम हिसाब किताब करती है। तभी मैनेजर कहता है कि मुझे लगता है कि हानबम इनकी असली पोती नहीं है, इसलिए वो हमेशा हिसाब किताब में बिजी रहती है।
अपनी पोती का जरा भी फिक्र नहीं। ग्रैंड मॉम कहती है तुम जो भी कह रहे हो सब मैं सुन रही हूँ। हीरोइन गुस्से से स्टूडियो के अंदर आती है। बॉडीगार्ड उसे देख लेता है लेकिन उसे रोक नहीं पाता क्योंकि उसके चारों तरफ एनर्जी रहती है। वो हीरो से पूछती है कि ये फोटो तुमने कुछ दिन पहले लिया था और पहले बुक करा दिया था, कैसे? वो पूछता है तुम क्या बोलना चाहती हो? वो कहती है कि वहाँ से ग्रैंडमा का पर्स और फोन गायब हो गया, तुम मुझसे क्यों झूठ बोल रहे हो? मुझे मालूम है ग्रैंडमा यहीं पर है, मुझसे झूठ कहा। वो उसे बाहर आके बात करने को कहता है। वो उसे पूछती कि मैं यहाँ से क्यों जाऊँ, तुम क्यों मुझसे झूठ बोल रहे हो? क्या ग्रैंडमा मेरे सामने नहीं आना चाहती? उसे रोता हुआ देख ग्रैंडमा बहुत emotional होने लगती है। ग्रैंडमा जैसे उसे टच करने आती है उसके चारों तरफ एनर्जी सर्कल रहता है। वो दूर जाके बॉक्स के ऊपर गिर जाती है। उनकी नजर उस बॉक्स पर जाती है। फिर वो हीरो से पूछने लगती है कि तुम मुझसे झूठ क्यों बोल रहे हो, जब ग्रैंडमा यहाँ पर है तो तुम मुझे क्यों नहीं बता रहे हो? फिर वो चारों तरफ देख के कहती है कि ग्रैंडमा आप नहीं चाहती कि मैं आपको देखूं, अगर आप मुझसे नहीं मिलना चाहती तो कोई बात नहीं, आपको फ्लावर देखना बहुत पसंद है ना, चलो हम फ्लावर देख के आते हैं। हीरोइन ग्रैंड मॉम के कपड़े निकालती है। ग्रैंडमा हीरो से पूछने को कहती है कि वो क्यों मेरे कपड़े निकाल रही है, पूछो। वो उसे पूछता है कि तुम क्या कर रही हो? हीरोइन कहती है कि मैं और ग्रैंडमा फ्लावर देखने जाने वाले हैं। ग्रैंडमॉम के पास टाइम बहुत कम रहते हैं, वो वहाँ जाके अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती। वो हीरो से कहती है कि उसे बताते कि मैं नहीं जाना चाहती हूँ। हीरो जब बताता है कि ग्रैंडमा उसके साथ जाना नहीं चाहती, लेकिन वो उस पर विश्वास नहीं करती और ग्रैंड मॉम का सामान पैक करने लगती है। ये देख के ग्रैंड मॉम बहुत ही गुस्सा होती है, इस कारण वहाँ की लाइट ऑफ होने लगती है। ये देख के हीरोइन को समझ आ जाता है कि ग्रैंडमा वहाँ नहीं जाना चाहती। ग्रैंडमॉम हीरो से कहती है कि मैं जो बोलना चाहती हूँ तुम उसे बताओ। वो हीरोइन को बताता है कि ग्रैंडमा बहुत सारे वेडिंग, बर्थडे पार्टी सब अटेंड की है और बहुत सारे इनाम भी दी है। फ्यूनरल में जो कुछ भी मिला है वो ग्रैंडमा कलेक्ट करना चाहती है। वो पूछती है ग्रैंडमॉम आप ये पैसा का क्या करोगी? वो कहती है मुझे मालूम है आप मेरे लिए पैसा जमा करके रख रहे हैं, आप मुझे पालने के लिए और पढ़ाने के लिए बहुत खर्च किए, आप मेरे कारण उस दिन फ्लावर को भी देखने नहीं गई, अगर आप अभी नहीं जाएंगी तो आप फिर कभी नहीं जा पाएंगी। ग्रैंडमॉम कहती है कि हाँ तुमने सही कहा, मैंने तुम्हारे ऊपर बहुत पैसे खर्च किए हैं। तुम्हें मालूम है मैं क्यों इतनी सारी पार्टी में गई और इतने सारे गिफ्ट दिए, ताकि वक्त आने पर वे लोग मुझे रिटर्न दे। सारे मनी को कलेक्ट करना मेरे लिए फ्लावर देखने से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वो इन सारे पैसे को कलेक्ट करके हीरोइन के लिए छोड़ के जाना चाहती है। हीरोइन हीरो से पूछती है कि ग्रैंड मॉम के पास कितना टाइम बचा है। वो अपना आवाज दे के कहता है कि उनके पास 40 घंटे और बचे हैं। वो कहती है कि तुम ग्रैंड माँ को बताओ कि मैं बहुत ही खुश हूँ। वो कहता है कि मैं उन्हें जरूर बताऊंगा और तुमसे मिलने के बारे में भी बात करूंगा। वो कहता है कि मुझे मालूम है उन्होंने जानबूझ के नहीं बोला होगा, इसका जरूर कुछ कारण होगा। हीरोइन फ्यूनरल रूम में होती है, तभी वहाँ वो लेडी आती है। वो हीरोइन से कहती है कि मुझे ग्रैंड मॉम को उस लायर के बारे में नहीं बताना था। वो लेडी हीरोइन को पूरी बात बताती है। उसकी ग्रैंड मदर चीफ लियान को देखने के लिए उस ऑफिस में गई थी, उसकी जॉब के बारे में बात करने के लिए। ये सुन के हीरोइन का दिल बहुत ही टूट जाता है। हीरोइन सोचती थी कि उसकी ग्रैंड मॉम को उसके बारे में नहीं मालूम। तभी वहाँ पर जीवन नाम की एक लड़की आती है जो इटली से आई है। हीरोइन उसे बताती है कि मेरे कारण ही ग्रैंड मॉम को ऐसा हुआ है, वो मेरे कारण चीफ से बात करने के लिए ऑफिस गई थी। स्टूडियो में ग्रैंड मॉम अपना पूरा हिसाब किताब देख लेती है और सारे पैसे को कलेक्ट करके रख लिया था। फोटो निकालने के लिए बहुत टाइम रहता है।
मैनेजर कहता है तो हम हानबम को बुला ले यहाँ पर। ग्रैंड मॉम कहती है कि उसकी कोई जरूरत नहीं है, मेरा हिसाब किताब हो गया, मुझे कोई इच्छा नहीं है। हीरो उनसे कहता है कि आपको लास्ट बार उसे गुड बाय कह के जाना चाहिए। लोग जिसे बहुत प्यार करते हैं अगर वो उन्हें वो लास्ट टाइम पर बिना कहे बिना मिले चले जाते हैं तो दिल में हमेशा के लिए एक इच्छा रह जाती है। ग्रैंड मॉम कहती है मेरी कोई इच्छा नहीं है। हीरो कहता है तो ठीक है, मैं फोटो की तैयारी करता हूँ। अगले सीन में हीरो ग्रैंड मॉम के साथ उनकी दुकान पर आता है। ग्रैंड मॉम बताती है कि यहाँ पर ऐसा कोई कोना नहीं है जिसे हानबम ने छुआ ना हो। इस जगह पर उसने मेरे साथ काफी टाइम स्पेंड किया है। हानबम जब बहुत छोटी थी तब से ग्रैंड मॉम ने तोबेकी बेचना चालू कर दिया था। उन्होंने बहुत सारी इवेंट पार्टी को अटेंड करके उसमें इन्वेस्टमेंट भी किया है ताकि वह हानबम का फ्यूचर सिक्योर कर सके। वहाँ दो डायरी रहती है। ग्रैंड मॉम कहती है कि एक डायरी को तुम फेंक दो और एक डायरी को हानबम को दे दो। ब्राउन वाली डायरी में ग्रैंड मॉम ने अपने दिल की बात लिख रखी है। हानबम की हर एक बात उसमें लिखी रहती है, इसलिए वो नहीं चाहती थी कि ये डायरी हानबम के हाथ में लगे। वो नहीं चाहती थी कि वो डायरी पढ़कर रोती रहे। ग्रैंड मॉम कहती है कि मुझे इस बात की खुशी है कि हानबम के साथ तुम जैसा पड़ोसी रहेगा। अगले सीन में हीरो हानबम को अपने कंधे में लिटाए रहता है। उसने ब्राउन डायरी को फेंका नहीं, वो हीरोइन के पास उसे रख के चला जाता है। वो उठते उसके सामने वो डायरी दिखती है। वो डायरी को पढ़ने लगती है। डायरी को पढ़ते पढ़ते वो बहुत रोने लगती है। उस डायरी के लास्ट पेज में लिखा था, हानबान ने मुझे अपने जॉब के बारे में नहीं बताया, उसे इस बारे में मुझसे बात करनी थी। अगर तुम जिंदगी भर जॉबलेस रहोगी तभी भी मैं तुम्हें खाना खिलाऊंगी, मरते दम तक मैं तुम्हें खाना खिलाऊंगी। हीरो ने उसमें एक नोट छोड़ा था। उसने रात को 12 बजे स्टूडियो के पास आने को कहा है। ये उसका आखिरी चांस होगा ग्रैंड मॉम को मिलने के लिए। अगले सीन में ग्रैंड मॉम अपने लास्ट फोटो के लिए रेडी रहती है, लेकिन उनके दिल में एक इच्छा बाकी है। वो आखिरी बार अपनी पोती से मिलना चाहती है। हीरो ग्रैंड मॉम का लास्ट फोटो बाहर निकालने का प्लान करता है। ग्रैंड मॉम को उनके स्टॉल के पास लेकर आते हैं। वो जैसे ही आती है चारों तरफ लाइट जलते हैं। चारों तरफ बहुत ही खूबसूरत पेटल्स फ्लाई होने लगते हैं। उसे देख के लग रहा था कि स्प्रिंग डे उनके सामने है। डायरी पढ़ने के बाद हीरोइन हीरो के पास गई और इन सब का प्लान किया। उन्होंने कई ghost को खाना लेके दिया ताकि वो ऊपर से फ्लावर को गिराने का काम करे। जैसे ही ग्रैंड मॉम फ्लावर के पास आती है, पीछे से हीरो उनके सामने आती है। उसे देख के हीरो से ग्रैंड मॉम पूछती है ये क्या है। वो कहता है ये प्लान सब आपकी पोती का है। वो चाहती थी कि अब जाने से पहले ये सब देखे। वो ग्रैंड मॉम से बात करती है लेकिन वो उन्हें देख नहीं पा रही थी। हीरो तुरंत उन दोनों का फोटो खींचता है। फोटो खींचने के बाद हीरो अपनी आंखें खोल के देखती है। वो अपने सामने ग्रैंड मॉम को देखती है। वो जाके उनका हाथ पकड़ लेती है और रोते हुए उनसे माफी मांगती है क्योंकि उसने अपने जॉब के बारे में उन्हें नहीं बताया। ग्रैंड मॉम कहती है कि दुनिया की सबसे कीमती चीज तुम मेरे लिए हो। फिर दोनों एक साथ टाइम स्पेंड करते हैं। ग्रैंड मॉम उसे कहती है कि मेरे जाने के बाद तुम मुझे ज्यादा मिस मत करना, टाइम पर खाना खाना और अपना ख्याल रखना। वो उन्हें याद करके अपने आप को दुख न पहुंचाए। वो ग्रैंड मॉम को प्रॉमिस करती है कि मैं खुश रहूंगी। हीरो उनसे कहता है कि अब मैं दूसरा फोटो लेने वाला हूँ। ग्रैंड मॉम अपनी पोती का बाल बनाती है। फिर दोनों एक साथ बैठ जाते हैं। हीरो जैसे ही तस्वीर खींचता है, ग्रैंड मॉम वहाँ से गायब हो जाती है। हीरोइन फोटो को अपने सीने से लगाकर बहुत रोती है। हीरो उन दोनों की तस्वीर को स्टूडियो में लगाता है। बॉडीगार्ड हीरो से पूछता है तुमने विजिटर को बाहर ले जाकर रूल्स के खिलाफ काम किया है, आखिर तुम इस विजिटर के लिए इतना कुछ क्यों किया? कहीं तुम्हें उस लड़की के ऊपर फीलिंग्स तो नहीं है? हीरो कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है।
फ्लैशबैक में दिखाते हैं कि हीरो ग्रैंड मॉम को मना रहा था कि वो अपनी पोती से लास्ट बार जरूर मिले। अगर वो लास्ट पर हानबम को गुड बाय कह के नहीं जाएगी, अपने बचे हुए लाइफ में ये सब सोच के बहुत ही दुख होगी, क्योंकि वो लास्ट टाइम में अपनी ग्रैंड माँ को गुड बाय नहीं कर सकी। वो इस दर्द को महसूस कर सकता है क्योंकि जब उसके अंकल उसे दूर हुए थे तो उसे ऐसा ही फील हुआ था। उसे लगा था कि वो उनसे फिर से मिल पाएगा। वो कहता है कि मैं अपने अंकल को गुड बाय नहीं कर पाया। ग्रैंड मॉम बताती है कि वो आखिरी टाइम में उसे क्यों नहीं मिलना चाहती। 2 साल पहले हीरोइन का कार एक्सीडेंट हो गया था। उस एक्सीडेंट में उसने अपने पेरेंट को खो दिया था। उस दिन को वो अभी भी याद करके रोती है। तब से वो रात हनबाम के लिए नाइटमेयर बन गई थी। ग्रैंड मॉम नहीं चाहती थी कि उसे लास्ट बार मिलके उसके लिए ये दिन भी नाइटमेयर बन जाए। हीरो अपने अंकल के फोटो को देख के कहता है कि काश मैं आपको लास्ट बार गुड बाय कहता हूँ। हीरो स्टूडियो से बाहर चला जाता है। वहाँ की लाइट अपने आप ऑफ हो जाती है। हीरोइन बहुत ही फ्रेश मूड के साथ ऑफिस के लिए तैयार होती है। वो जैसे बाहर आती है, मैनेजर बाहर खड़ा रहता है और उसे गुड मॉर्निंग कहता है, लेकिन हीरो उसके अंदर से होके चली जाती है। तभी वह हीरो आता है। वह हीरो से कहती है कि मुझे ये बताओ कि मुझे भूत दिखने कब बंद होंगे। ये सुन के मैनेजर और हीरो बहुत ही हैरान होते हैं। हीरो से पूछता है क्या तुम भूतों को देख पा रही हो? वो कहती है हाँ, ये वही है जो कह रहा था कि मैं उसके साथ चैटिंग कर रही हूँ। मैनेजर उसे पूछता है कि क्या तुम मुझे सचमुच देख पा रही हो? वो कहती है हाँ, मैं तुम्हें देख पा रही हूँ। हीरो पूछता है कि इसके अलावा तुम और किसे देख पा रही हो? वो चारों तरफ देख के सब भूतों के बारे में बताने लगती है, कौन सा भूत कहाँ है। हीरो अपनी वॉइस ओवर में कहता है कि मैंने ये क्यों नहीं सोचा, मिस्टीरियस कैमरा जब एक अनोखी लड़की के सामने आएगा तो क्या होगा। ghost को देखने की वजह से हीरोइन के लाइफ में क्या क्या होने वाला है, आगे के एपिसोड में हम देखेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास के बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुंचे। अपना ध्यान रखिए और अपनों को खुशी दीजिए। फिर मिलेंगे ड्रामे के नेक्स्ट एपिसोड के साथ। हमारे व्यूवर्स और सब्सक्राइबर को बहुत सारा प्यार।